madhyapradesh में एक तरफ नशा मुक्ति अभियान चलाया जा रहा है तो दूसरी तरफ रेस्टोरेंट में खुलेआम शराब परोसी जा रही है। लालघाटी स्थित वाटिका रेस्टोरेंट में लोगों को बैठाकर शराब पिलाने का एक वीडियो सामने आ रहा है। वीडियो में रेस्टोरेंट में लोगों के शराब से भरे हुए ग्लास दिख रहे हैं। कानून को ताक पर रखकर खुलेआम लोग शराब पी रहे हैं। आबकारी विभाग को शिकायत मिलने के बावजूद इस ओर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। मामला कोहेफिजा थाना क्षेत्र का है। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, इसका एक वीडियो वायरल हुआ है। कोहेफिजा थाना क्षेत्र का ये मामला है जहां शराब खुलेआम परोसी जा रही है रेस्टोरेंट में। एक तरफ madhyapradesh की सरकार नशा मुक्ति को लेकर लगातार लोगों को जागरूक कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं आदेशों का उल्लंघन करते हुए शहर के रेस्टोरेंट जो हैं वो सामने आ रहे हैं। ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता विवेक शर्मा फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। विवेक, नशा मुक्ति अभियान madhyapradesh सरकार चला रही है, लेकिन ये जो रेस्टोरेंट है ये इसके अधिकतर हम देखते हैं कि इसी तरह के वीडियो वायरल होते हैं, खुलेआम शराब परोसी जा रही है।
देखिए बिरसा, बिल्कुल बता दें कि madhyapradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने सख्त निर्देश दिए थे कि नशा के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जाए, लेकिन वहीं बात करें तो हुक्का लॉन्च और अवैध रूप से जो रेस्टोरेंटों पर शराब परोसी जा रही है, ये सिलसिला अभी भी जारी है। हालांकि पुलिस लगातार कोशिश कर रही है कि इन जगहों पर छापेमार कार्रवाई लगातार पूरे प्रदेश में जारी है, लेकिन अभी भी कई रेस्टोरेंट ऐसे हैं जहां पर हुक्का बार पर हुक्का भी परोसा जा रहा है। वहीं बात करें तो अवैध रूप से शराब भी पिलाई जा रही है। लेकिन अब ऐसे ही रेस्टोरेंट पर जहां शराब पिलाई जा रही है, क्या इन पर किस तरीके की कार्रवाई होती है, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि madhyapradesh में लगातार नशा के खिलाफ एक अभियान चलाया जा रहा है और अभियान के तहत पुलिस लगातार कार्रवाइयां कर रही है, लेकिन अभी भी कई रेस्टोरेंट ऐसे हैं जहां पर अवैध रूप से शराब पिलाई जा रही है। कल रात का मामला है जहां कोईफिजा में एक रेस्टोरेंट है जहां पर साफ ये वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि शराब के ग्लास रखे हुए हैं और शराब परोसी जा रही है और शराब पिलाई जा रही है, क्योंकि अभियान के तहत था कि शराब को पूरी तरीके से यहाँ पर रेस्टोरेंटों पर प्रतिबंध है, लेकिन उसके बाद भी शराब पिलाई जा रही है।
जी विवेक, रात का ये वीडियो बताया जा रहा है, लेकिन इसके बाद पुलिस किस तरह से एक्शन में आई, साथ ही साथ आबकारी विभाग की तरफ से अभी तक क्या एक्शन लिया गया है?
देखिए बरसा, बिल्कुल बता दें कि जब ये वीडियो वायरल हुआ तो उसके बाद तत्काल रूप से वहां से शराब हटा ली गई। जब पुलिस मौके पर पहुंचती है तो पुलिस को शराब वहां नहीं मिलती है। तो इसी तरीके की कार्रवाई कई बार देखने को मिलती है कि जब पुलिस कार्रवाई करने के लिए पहुंचती है तो इससे पहले ही वहां जो रेस्टोरेंट है उन पर जो शराब परोसी जा रही थी वो पूरी तरीके से हटा दी जाती है और जब पुलिस पहुंचती है तो पुलिस का कहना रहता है कि यहाँ पर किसी भी तरीके की शराब नहीं है, ये वीडियो पुराना था और यहाँ पर अब शराब नहीं है। तो इस तरह के कई वीडियो सामने आते हैं, लेकिन जब पुलिस पहुंचती है और आबकारी विभाग की टीम पहुंचती है तो वहां पर शराब नहीं मिलती है।
जी बिल्कुल, चलिए बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए विवेक।
madhyapradesh की हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए MP swaraj.